दोस्तों, EPFO यानी कि कर्मचारी भविष्य निधि संगठन समय समय पर पीएफ मेंबर्स के लिए बदलाव करता है। कुछ ऐसे बदलाव करता है जो कि पीएफ मेंबर को पसंद नहीं आते, कुछ ऐसे बदलाव करता है जो कि पीएफ मेंबर्स को पसंद आते हैं। जब भी कोई बदलाव करता है, जब भी कोई नया नियम लागू होता है तो मैं आपको वीडियो के माध्यम से जानकारी देता हूं, जिससे कि आप सभी को उसके बारे में पता रहे। बट अब जो है EPFO ने एक ऐसा काम किया है जिससे कि पीएफ मेंबर को फायदा भी होगा और जो है उसका पीएफ का पैसा फंसेगा भी नहीं। आज की इस वीडियो में इसी टॉपिक पर बात करेंगे। वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले वीडियो को लाइक कर दो और हाँ, हमने टेलीग्राम पर चैनल बना लिया है, अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। जब भी कोई छोटा मोटा अपडेट आता है तो मैं टेलीग्राम पर जो है अपडेट दे देता हूं। देखिए, EPFO यानी कि कर्मचारी भविष्य निधि संगठन का एक नियम है। नियम ये है कि अगर आपकी एक से ज्यादा पीएफ मेंबर आईडी है तो जो आपकी पुरानी जो पीएफ मेंबर आईडी है उसका पैसा आपको करंट में ट्रांसफर करना रहता है। अगर ट्रांसफर नहीं करेंगे और आपने फुल एंड फाइनल के लिए अप्लाई कर दिया, फॉर्म 1910C apply कर दिया, तो आपकी जो पुरानी जो पीएफ मेंबर आईडी रहती है उसका पैसा फंस जाता है। मैं आपको दिखा देता हूं जिससे कि आपको समझने में आसानी हो। ठीक है, तो यहां पर मैं आ गया हूं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर और EPFO का ये जो यूएन नंबर का पोर्टल है ये मैंने ओपन कर लिया है और यहाँ पर 12 डिजिट का UAN number, password, captcha code mention करके मैं साइन इन कर लेता हूं। तो यहाँ पर मैंने जो है सक्सेसफुली साइन इन लॉगिन कर लिया है। अब जो है हम अपनी सर्विस हिस्ट्री कैसे पता कर सकते हैं, कैसे जान सकते हैं, तो इसके लिए हमें व्यू का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करना रहता है और यहाँ पर सर्विस हिस्ट्री का जो ऑप्शन है ये हमें सेलेक्ट करना रहता है। जैसे ये सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर हमारे पीएफ यूएन अकाउंट में जितनी भी सर्विस हिस्ट्री रहती है, एक हो गई या फिर दो हो गई, जितनी भी रहती है वो यहाँ पर दिखा देता है। अब यहाँ पर EPFO ये कहता है कि जो लास्ट में जो आपकी पीएफ मेंबर आईडी रहती है वो आपकी लेटेस्ट जो है आपका पीएफ अकाउंट रहता है। और आप जो है डेट के वाइज से भी आप जान सकते हो, जैसे कि इसमें डेट ऑफ ज्वाइनिंग जो है 2016 है, इसमें डेट ऑफ ज्वाइनिंग 2018 है, इसमें डेट ऑफ ज्वाइनिंग 2019 है, इसमें डेट ऑफ ज्वाइनिंग 2020 है, इसमें डेट ऑफ ज्वाइनिंग 2020 है। तो इस तरह से जो लेटेस्ट डेट ऑफ ज्वाइनिंग रहती है ना जिस भी पीएफ आईडी की, वो जो है आपकी current latest PF member ID रहती है। अब EPFO ये कहता है कि भाई अगर आपकी एक से ज्यादा पीएफ मेंबर आईडी यहाँ पर शो हो रही है तो आपकी जो पुरानी जो पीएफ मेंबर आईडी है ना उसका पैसा आप जो है करंट पीएफ मेंबर आईडी में ट्रांसफर कर लीजिए। अगर करंट पीएफ मेंबर आईडी में पैसा ट्रांसफर नहीं करेंगे तो नुकसान ये होगा कि आप जब फुल एंड फाइनल सेटलमेंट के लिए फॉर्म 1910C apply करेंगे तो जो रिक्वेस्ट इनिशिएट होती है वो आपकी करंट पीएफ मेंबर आईडी से रिक्वेस्ट इनिशिएट होती है, यानी कि by default current PF member ID रहती है, वो जो है सेलेक्ट होती है और उससे ही आपका फॉर्म 1910C apply होता है। अब आपने ट्रांसफर नहीं किया तो करंट पीएफ मेंबर आईडी में जितना भी आपका पीएफ का पैसा, पेंशन का पैसा रहेगा वो ही विड्रॉ होगा। और अगर आपने ट्रांसफर कर लिया था तो पुरानी पीएफ मेंबर आईडी का पैसा करंट में ट्रांसफर हो जाता है और पेंशन की भी सर्विस हिस्ट्री ट्रांसफर हो जाती है, तो फिर आपको जो है पीएफ का पैसा फंसता नहीं है। तो आपका पूरा पीएफ का पैसा और पेंशन का पैसा आपका विड्रॉ हो जाएगा, क्योंकि आपने पुरानी पीएफ मेंबर आईडी का पैसा करंट में ट्रांसफर कर लिया। ठीक है, तो ये EPFO का नियम कहता है। अब जो है EPFO ने एक अच्छा काम ये किया है कि काफी सारे जो पीएफ मेंबर है ना, उनको इसके बारे में पता नहीं रहता और वो क्या करते हैं कि बिना पुरानी पीएफ मेंबर आईडी का पैसा ट्रांसफर करे करंट में अपनी जो है फुल एंड फाइनल सेटलमेंट के लिए फॉर्म 1910C apply कर देते हैं। तो अब जो है EPFO ने एक ये अच्छा काम किया है कि अगर आपकी एक से ज़्यादा पीएफ मेंबर आईडी रहेंगी और अगर आपने पुरानी पीएफ मेंबर आईडी का पैसा करंट में ट्रांसफर नहीं किया तो EPFO आपका क्लेम रिजेक्ट कर देगा और आपको बता दिया जाएगा। यहां पर आप जो स्क्रीनशॉट दे सकते हो कि यहां पर इनका देख सकते हो कि यहां पर क्लेम रिजेक्टेड और यहां पर बताया गया है कि प्लीज TR यानी कि transfer your old account to present account, यानी कि आपके पीएफ अकाउंट में जो है आपके यूएन अकाउंट में एक से ज्यादा सर्विस है तो आप फॉर्म 1910C apply करने से पहले पुरानी जो पीएफ मेंबर आईडी है उसका पैसा करंट में ट्रांसफर कर लीजिए। अब इनका अगर रिजेक्ट नहीं करता EPFO और इनका अगर क्लेम सेटल हो जाता 1910C तो इनकी पुरानी पीएफ मेंबर आईडी का पैसा जो है वो फंस जाता, क्योंकि जब आप फुल एंड फाइनल सेटलमेंट कर लेते हैं फॉर्म 1910C apply करके तो फिर जो है आपका जो पीएफ अकाउंट रहता है वो आपका क्लोज हो जाता है, बंद कर दिया जाता है। दोबारा अप्लाई करेंगे तो आपको मैसेज आ जाएगा कि आपका जो है क्लेम जो है ऑलरेडी सेटल्ड है। तो इस वजह से, और फिर आपको अगर पुरानी पीएफ मेंबर आईडी का पैसा निकालना फिर आपको जो है काफ़ी तामझाम करने पड़ते हैं, ऑफलाइन फॉर्म भरना पड़ेगा, काफ़ी सारी दिक्कत आती है। तो इसी वजह से आप जब भी पूरा पीएफ का पैसा निकालने के लिए फॉर्म 1910C apply करें, ये जरूर इंश्योर कर ले कि आपके पीएफ अकाउंट में जो है यहाँ पर व्यू के ऑप्शन में जाके, सर्विस हिस्ट्री के ऑप्शन में जाके कि आपके पीएफ अकाउंट में कितनी पीएफ मेंबर आईडी है, पीएफ अकाउंट है। अगर एक से ज़्यादा है तो पुरानी जो पीएफ मेंबर आईडी रहती है ना उसमें डेट ऑफ एग्जिट अपडेट करके आप जो है करंट में जो है ट्रांसफर जरूर कर ले। जब ट्रांसफर कर लेंगे और जब आप नौकरी छोड़ देंगे, 2 महीना कंप्लीट हो जाएगा, तो जब आप फॉर्म 1910C apply करेंगे तो आपने ट्रांसफर कर लिया तो पूरा पीएफ का पैसा भी आपको मिल जाएगा, पेंशन का पैसा भी आपका पेंशन का पैसा नहीं फंसाएगा। तो इनका जो है काफ़ी अच्छा हुआ। यहाँ पर इन्होंने जो है मेरे को इंस्टाग्राम पर जो है पूछा था कि भाई ये जो है मेरे को ये रिजेक्ट हो रहा है, बार बार ये बताया जा रहा है, तो क्या मैं करूं। तो मैंने इनको बता दिया था कि आपकी सर्विस हिस्ट्री में जाइए, वहाँ पर आपको जो है कितनी पीएफ मेंबर आईडी है, तो उन्होंने बताया कि भाई 3 पीएफ मेंबर आईडी है। तो मैंने कहा भाई पुरानी जो 2 पीएफ मेंबर आईडी है उसका पैसा करंट में ट्रांसफर कर लो, जब ट्रांसफर हो जाए उसके बाद फॉर्म 1910C apply कीजिए, क्लेम आपका सेटल हो जाएगा। अगर आप पुरानी पीएफ मेंबर आईडी का पैसा करंट में ट्रांसफर करे बिना फॉर्म 1910C apply कर देते हैं तो आपको भी अगर इस तरह का मैसेज आता है कि please TR your old ACC to present ACC, तो इसका मतलब ये है कि पुरानी पीएफ मेंबर आईडी का पैसा आप जो करंट में ट्रांसफर कीजिए, आपने ट्रांसफर नहीं किया है। तो ये एक जानकारी देनी थी आप सभी को। और कैसे ट्रांसफर करते हैं तो यूएन पोर्टल को लॉगिन कर लीजिए, उसके बाद ऑनलाइन सर्विसेज में जाना है और यहाँ पर जो है ये देखिए यहाँ पर 1 member 1 EPF account transfer request का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करके आप जो ट्रांसफर की जो रिक्वेस्ट है वो सबमिट कर सकते हो। जब रिक्वेस्ट सबमिट करेंगे पहले कंपनी के पास जाएगी अप्रूवल के लिए, और जैसे आपकी कंपनी अप्रूव कर देगी उसके बाद EPFO के पास जाएगी रिक्वेस्ट, और जैसे EPFO की तरफ से अप्रूव हो जाएगा तो पुरानी पीएफ मेंबर आईडी का पैसा करंट में जो ट्रांसफर कर दिया जाएगा EPFO की तरफ से। उसके बाद जो आप फुल एंड फाइनल सेटलमेंट के लिए फॉर्म 1910C apply करके आप जो अपना पीएफ का पैसा निकाल सकते हो। तो EPFO का ये कदम आपको कैसा लगा, ये जो रिमार्क दिया कि भाई आपका क्लेम हमने रिजेक्ट कर दिया है, आप जो है आपका पुराना अकाउंट का जो है पैसा जो है करंट में ट्रांसफर कर लीजिए। अपनी राय अपना फीडबैक इसके बारे में जरूर बताइए, और आगे भी इस तरह की हेल्पफुल नॉलेज वीडियो पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। हमारे साथ अच्छी तरह से जुड़ना चाहते हैं तो मेरे इंस्टाग्राम ट्विटर जो आईडी है जिसका नाम है आई प्रदीप शर्मा, फॉलो कर लीजिए। और हमने टेलीग्राम पर भी अब चैनल बना लिया है, लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाना चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिएगा। आज की वीडियो में इतना था, आशा करता हूँ ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। मिलते जल्द एक और नई जानकारी एक और नई इन्फॉर्मेशन के साथ। अपना ख्याल रखेगा, बाय बाय, टेक केयर।